नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल यादव और आप सभी का स्वागत है invest right की एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो लमसम के ऊपर होने वाला है। देखिए, काफ़ी लोगों के कमेंट्स मेरे पास आए हुए हैं lumpsum investment को लेकर और स्पेशली SBI के फंड में ही वो lumpsum investment अपना करना चाहते हैं। SBI के फंड्स पर काफ़ी ज़्यादा ट्रस्ट भी लोग करते हैं क्योंकि SBI का नाम ही ऐसा है। तो SBI के एक ऐसे फंड के बारे में बात करेंगे जिसमें अगर आप lumpsum investment करते हैं तो लॉन्ग टर्म में आपको अच्छे रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों, आपके मन में भी अगर कोई कंफ्यूजन हो इन्वेस्टमेंट को लेकर तो आप लोग भी कमेंट ड्रॉप कर सकते हैं, आपके टॉपिक पर भी वीडियो मैं ज़रूर बनाऊंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। देखिए, ज़रूरी है इन्वेस्टमेंट करना। अगर हम केवल सोचते ही रहेंगे कि इन्वेस्टमेंट करेंगे, कौन से फंड में करेंगे, उससे बात नहीं बनेगी। भले ही आप थोड़ा-थोड़ा सा शुरू कीजिए, लेकिन इन्वेस्टमेंट अपना शुरू ज़रूर कीजिए। तो चलिए फिलहाल आज की वीडियो में बात करते हैं SBI blue chip direct fund के बारे में। चलिए सबसे पहले फंड का नाम मैं लिख देता हूं, SBI blue chip fund, SBI blue chip. अब देखिए SBI blue chip fund, इसका थोड़ा सा बेसिक समझते हैं कि कैसा ये फंड है। देखिए, ये एक लार्ज कैप कैटेगरी का फंड है। लार्ज कैप कैटेगरी का मतलब है जो पैसा हम इस फंड में इन्वेस्ट करेंगे उस पैसे का मिनिमम 80% पैसा, यानी कि मिनिमम जो 80% पैसा होगा हमारा, वो पैसा इंडिया की टॉप 100 कंपनीज में इन्वेस्ट किया जाएगा। यानी कि ये फंड मिड कैप और स्मॉल कैप के मुकाबले हमें कम रिस्क मिलेगा। देखिए, mutual fund investment है, जब पैसा इक्विटी में जाएगा तो रिस्क तो रहेगा ही, और रिस्क रहेगा इसीलिए हमें बैंक और पोस्ट ऑफिस के मुकाबले ज़्यादा रिटर्न्स भी देखने को मिल रहे हैं। लेकिन अगर आप कंपेयर इसको मिड कैप और स्मॉल कैप से करेंगे तो वाकई यहाँ रिस्क आपको कम देखने को मिलेगा, क्योंकि मैक्सिमम पैसा इंडिया की टॉप 100 कंपनीज में इन्वेस्ट किया जाएगा। अब देखिए, इंडिया की जो टॉप 100 कंपनीज हैं, अगर वहां से भी आपको रिटर्न नहीं मिलेगा, वो कंपनीज भी डूब जाएंगी, तो फिर कुछ भी नहीं बचेगा, फिर क्या होगा? क्योंकि टॉप 100 कंपनीज की बात मैं यहाँ कर रहा हूँ। तो चलिए डिटेल में समझते हैं SBI blue chip fund के बारे में, कितना फंड साइज है, कैसे इसके इन्वेस्टमेंट किस किस तरह से किन किन कंपनीज में इस फंड ने किया हुआ है। देखिए, सबसे पहले अगर मैं फंड साइज की बात करूं, काफ़ी बड़ा फंड साइज आपको देखने को मिलेगा। फंड साइज का मतलब है कि कितना पैसा लोगों ने इस फंड में इन्वेस्ट किया हुआ है, वो हमें देखने को मिलता है 43,355 करोड़ रुपए का। कुछ इतना बड़ा फंड साइज हमें देखने को मिलता है। सीधा होल्डिंग्स की बात करेंगे ताकि क्लियर हमें हो सके कि हमारे पैसे का डाइवर्सिफिकेशन किस तरह से किया जाएगा। देखिए, mutual fund का थोड़ा सा बेसिक अगर मैं आपके साथ डिस्कस करूं आज, आप मानकर चलिए 500 कंपनीज में आपका पैसा इन्वेस्ट किया जाना है, टोटल पैसा 500 कंपनीज में। अब जो कंपनीज टॉप 100 होंगी वो लार्ज कैप में आ जाएंगी, जो कंपनी 101 से 250 होंगी वो मिड कैप में आ जाएंगी, और जो कंपनीज 251 से 500 रैंक तक जाएंगी वो स्मॉल कैप में आ जाएंगी। जितनी छोटी कंपनी होगी उतना रिस्क ज़्यादा रहेगा, जितनी बड़ी कंपनी होगी उतना रिस्क कम रहेगा। तो यहाँ आपका मैक्सिमम पैसा बड़ी-बड़ी कंपनीज में ही इन्वेस्ट किया जाना है, तो इसलिए ये फंड जैसा कि मैंने आपको बताया थोड़ा सा कम रिस्क ही रहेगा और रिटर्न्स भी आपको यहाँ अच्छे देखने को मिल सकते हैं। चलिए होल्डिंग्स पर आते हैं, सीधा डाइवर्सिफिकेशन करते हैं। किस तरह से डाइवर्सिफिकेशन को देखते हैं कि किस तरह से यहाँ किया गया है। लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप। लार्ज कैप जैसा कि मैंने आपको बताया इंडिया की top 100 companies, mid cap 101 से लेकर 250 रैंक तक की कंपनीज। लार्ज कैप में 80.89 यानी कि मैक्सिमम पैसा आपका इंडिया की टॉप 100 कंपनीज में ही इन्वेस्ट किया जा रहा है। मिड कैप 14.75% और स्मॉल कैप आ जाएगा। स्मॉल कैप सबसे ज्यादा रिस्की होते हैं, स्मॉल कैप में यहाँ इन्वेस्टमेंट किया ही नहीं गया है, तो यहाँ आपका जो पैसा है लार्ज कैप और मिड कैप में ही इन्वेस्ट किया गया है, इसीलिए ये फंड थोड़ा सा कम रिस्क के साथ हमें देखने को मिल रहा है। रिटर्न्स की बात करते हैं कि जिस तरह से डाइवर्सिफिकेशन किया है फंड मैनेजर ने, तो रिटर्न्स हमें कैसे देखने को मिले। चलिए रिटर्न्स पर आ जाते हैं। देखिए दोस्तों, रिटर्न्स की अगर बात करूं इस फंड के लास्ट के 11 साल की, मतलब एक ओवरऑल रिटर्न की बात कर लेते हैं, तो वो जो हमें देखने को मिले हैं ओवरऑल रिटर्न लास्ट के 1 ईयर, 3 ईयर, 5 ईयर को छोड़ते हैं, 15 पॉइंट लगभग 5% के, आप 15 ही रख लीजिए, 15% के रिटर्न्स हमें देखने को मिले हैं। लगभग 15.5% के रिटर्न्स इस फंड ने जनरेट किए हैं पिछले 11 साल 3 महीने में। तो काफ़ी बढ़िया ये फंड है। रिटर्न्स भी देखिए लार्ज कैप कैटेगरी के हिसाब से अगर आपको लॉन्ग टर्म में 15-16% के रिटर्न्स मिल रहे हैं तो काफ़ी बढ़िया रिटर्न्स है। अभी देखिए 15% के रिटर्न से ही अगर आप लमसम इन्वेस्टमेंट करते हैं, लॉन्ग टाइम के लिए पैसे को निवेश करते हैं, तो कितने बढ़िया रिटर्न्स आपको देखने को मिलेंगे उसको समझते हैं। अब आप यहाँ जो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो लमसम का करना चाहते हैं, एक एग्जाम्पल यहाँ लेकर चलते हैं। देखिए कमेंट्स काफ़ी लोगों के थे इसलिए नाम मैंने किसी का नहीं लिया है। काफ़ी लोगों के कमेंट्स थे इस चीज़ को लेकर कि सर SBI के बारे में स्पेशली बताइए, इसलिए मैं नाम किसी का नहीं ले पाया हूँ। अगर अभी जल्दी में भी देखूँ तो एक शिवम का कमेंट था और बाकी बहुत सारे कमेंट्स हैं, वो ढूंढने पड़ेंगे मुझे कि इनको भी 20 साल के लिए इन्वेस्टमेंट करना है, लमसम इन्वेस्टमेंट करना है SBI में ही। तो शिवम आप भी इस फंड को एक बार देख सकते हैं क्योंकि आपने SBI के लिए ही स्पेशली मुझे बोला था कि मुझे SBI में ही इन्वेस्ट करना है। तो लमसम अगर आप यहाँ करते हैं, मैं एग्जाम्पल के लिए किसी के देखिए 3 लाख के लिए कमेंट था, किसी का 6 लाख के लिए कमेंट था, किसी का 5 लाख के लिए कमेंट था। मैं यहाँ पर एक जस्ट एग्जाम्पल के लिए 5 लाख रुपीज़ रख लेता हूँ। अगर आप 5 लाख रुपए यहाँ इन्वेस्ट करते हैं, देखिए रिटर्न्स की अगर मैं बात करूं अगर आपको लॉन्ग टर्म में 15 परसेंट का रिटर्न्स मिल जाते हैं, जैसा कि हमें अभी मिला भी है 15 परसेंट का रिटर्न्स। देखिए लॉन्ग टर्म में लार्ज कैप कैटेगरी से अगर आप ओवरऑल रिटर्न देखेंगे तो आपको 15 से 16 परसेंट तक के रिटर्न्स इजीली देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ अगर आपको 15 परसेंट का रिटर्न मिल जाता है, ड्यूरेशन आपकी 20 साल रहती है, ड्यूरेशन 20 इयर्स अगर आपकी रहती है, तो 20 इयर्स के बाद जो आपने 5 लाख रुपए इन्वेस्ट किए थे उस पैसे की वैल्यू क्या बन सकती है, उसको एक बार देख लेते हैं। लमसम कैलकुलेटर का यहाँ थोड़ा सा यूज करेंगे, लमसम कैलकुलेटर पर आ जाते हैं। 5 लाख रिटर्न्स 15 परसेंट के रखें एग्जाम्पल के लिए, और 20 साल की ड्यूरेशन मैंने यहाँ रखी है, तो 5 लाख रुपए की वैल्यू बढ़कर हो जाएगी कितनी, इक्यासी लाख रुपए। देखिए जैसा कि मैंने आपको कहा था कि अगर आपको 15 परसेंट के रिटर्न्स भी मिल जाते हैं, जो कि इजीली आपको पास्ट में भी देखने को मिले और उम्मीद है कि फ्यूचर में भी आपको मिल जाएंगे, हालांकि गारंटी mutual fund में नहीं हो सकता है कि इससे ज़्यादा भी आपको मिल जाए, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि इससे आपको कम मिल जाए, क्योंकि देखिए mutual fund में जो निवेश है वो बाजार जोखिमों के अधीन होता है। चलिए अगर आप 25 साल तक निवेश करते हैं तो देखिए एक करोड़ चौंसठ लाख 25 इयर्स में 1.64 करोड़ रुपए तक की वैल्यू भी आपको देखने को मिल सकती है। अगर आप भी लॉन्ग टाइम के लिए थोड़ा सा सोच रहे हैं, कुछ पैसा है आपके पास, उसको इकट्ठा आप इन्वेस्ट करके छोड़ देना चाहते हैं, तो आप लोग भी SBI blue chip fund को एक बार देख सकते हैं। काफ़ी बढ़िया फंड है, जैसा कि आपने देखा होल्डिंग्स काफ़ी बढ़िया है, स्मॉल कैप में इन्वेस्टमेंट नहीं है, मेनली इन्वेस्टमेंट लार्ज कैप और मिड कैप में ही यहाँ रखा गया है, और रिटर्न्स भी काफ़ी बढ़िया है। लॉन्ग टर्म में कंपाउंडिंग की पावर से रिटर्न्स भी हमें काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रहे हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि टॉपिक आपको पूरी तरह से क्लियर हुआ होगा। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो आप मुझे दोबारा कमेंट कीजिएगा, रिप्लाई मैं आपको जरूर करूंगा। बाकी दोस्तों रिकमेंडेशन ये नहीं है, एजुकेशनल पर्पस वीडियो आप लोगों के लिए बनाया गया है, क्योंकि पैसा mutual fund में इन्वेस्ट किया जाता है जो कि बाजार जोखिमों के अधीन होता है और यहाँ रिटर्न्स की गारंटी नहीं होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसको भी सब्सक्राइब आप जरूर कीजिएगा। नमस्कार।